हेलो एवरीवन, गुईड मॉर्निंग, अपने ए त्रीपली मा बात करिये, एलेके एपलाइड इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रोनिक्स एंजीनेरिंग मा बात करिये, तो बै चेप्टर आपना कम्प्लीट थे गया छे, हवे थर्ड चेप्टर स्टाट करीशू आजे, तो थ ट्रांसफोर्मर इडलेशू, तमाने क्वेस्चन थता हसे, तो इलेक्ट्रिकल मशीन्ज, इडले के आपने DC जनरेटर, DC मोर्टर, वगे रे DC इलेक्ट्रिकल मशीन्ज मा आवल छे, और ट्रांसफोर्मर, जी बदा आपने सब्स्टेशन मा वगे, जग्या ये उप्योग मा लेवाता होई छे, तो इथाई गयू ट्रांसफोर्मर, तो आ थोड चेप्टर जे छे, ते टोटल 20 माक्स नू छे, तो आपने ध्यान्थी भणी शू, तो लेट्स टार्ट, हवे फर्स्टर चेप्टर मा छे इंट्रोडक्षन, हवे इंट्रोडक्षन मा तो आपने इलेक् अब्यास करी छू, अने ट्रांसफोर्म, बेजिक्स ओफ ट्रांसफोर्मर वीशे अब्यास करी छू, हवे DC जनरेटर, आपने यहां सेकेंड टोपिक छे, DC जनरेटर, हवे तेना इक्वेशन्स, टाइप्स ओफ DC जनरेटर, अने तेना उप्योगों जो इशू, DC मोटर, लेखेंड चुस, AC जनरेटर, DC जनरेटर, थ्रिफेश सर्कित, अब हे स्टार डिल्टामा कनेक छे ते, थ्रिफेश इंड़क्षन मोटर वी शे अब्यास करी छू, थ्रिफेश इंड़क्षन मोटर मा, तेना प्रकारों गया काया चे, अच्छी स्क्विरल गेज इंड़क् पच्छी नेक्स्ट छे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर एटले के मतलमा यह बदा इलेक्ट्रिकल मशीन्स मां आवज चें सिंगल फेज, त्री फेज, मोटर, जनरेटर, अल्टरनेटर वगेरे तो एना विसे बेजिक्स ख्याल लाईशू सिंगल फेज इंडक्शन मोटर हवे एटले के पोतानी रिते सिंगल फेज मोटर केम चालती नथी एना विसे पन अभ्याश करीशू नेक्स्ट छे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर ना प्रकारो एटले के तेना प्रकारो कया कहा छे तेना प्रकारो माँ छे स्टेडेड पोल टाइप मोटर इंडक्शन मोटर capacitor start, capacitor run, type induction motor इल्ले के अलग-अलग प्रकार ना आपने single phase induction motor कितला प्रकार नी होईचे इबधानों अप्यास करेशू next चे synchronance motor इल्ले के बद दीज motor होवीचे induction motor, synchronous motor, DC generator, AC generator, DC motor, AC motor बधा विसे आपने आचेप्टर माँ म्या माहीती मेडवशू हवे synchronous motor, तो synchronous motor नों construction के उचे इल्ले के आणी रचना के वीचे कारियों, features, लक्षणों अन्ने तेना फाइदा, gear फाइदा, induction motor अन्ने synchronous motor नी सर्खामनी आप बद दूज आपने थाड चेप्टर माँ जोवानुचे DC सर्व मोटर, एना प्रकार, फाइदा, gear फाइदा, उप्योगो, AC सर्व मोटर, स्टेपर मोटर इटले के बद दूज प्रकार नी मोटर नो अप्याश आपने, आ सेकेंड, थाड चेप्टर माँ करीशू पच्छी, drives, drives मेंज, ट्रबल शूटिंग ट्रबल शूटिंग कया का, स्टेपर मोटर ड्राइव, सर्व मोटर ड्राइव पच्छी, ट्रबल शूटिंग चार्ट नी जरूरियात, अने तेना फाइदा हो शूट छे इना विशे अप्याश करीशू सिंगल फेज इंड़क्शन मोटर माँ ट्रबल शूटिंग शू आवे छे कया कया प्रबलमों क्रेट थाए छे, अपने एने केवीरीते स्वाल करी शक्के इना विशे माहिती मेड़ाँ शू, लास्ट छे ट्रांस्फोर्मर, तो ट्रांस्फोर्मर ना टाइप्स, कोल टाइप, सेल टाइप पछी त्यनू classification आपणें केवी रिदे करी शक्किये एने विश्य अप्भियास करी शुआ पछी transformer ratio, turns ratio, transformer केटला rating ना आवे शे त्यनू EMF equation आपणें केवी रिदे solve करी शक्किये transformer मा थत्ता loss केटला शे core loss, iron loss, copper loss वगेरे loss विश्य अप्भियास करी शुआ ऐसे । ट्रांस्फॉर्मर्ने कार्य दक्ष ता ! thought तो तेना पर सु रियाक्ष्ण आउसे एनी वी से बात करीशू और ट्रांस्फोर्मर ना उप्योगों कई-कई जग्या है आपने करी शक्के छे एनी चर्चा करीशू पॉटो ट्रांस्फोर्मर और तेना उप्योगों और थोड़ाक स्टॉट क्वेस्चन जी ट्यो मां बद्धाज श्टैपर मोटाँ सिंक्रो मोोटर डीसी मोटर एसी मोटर सर्वो मोटर डीसी शर्वो मोटर जन्रेटर बद जावी जए और ट्रांस्फोर्मर और ड्राइवस एड़ले एमार ट्रबल कई-कई थाएचे तेना प्रोब्लेम सू छे एना वीसे पण हवे आजे आपने जोईसु फर्स्ट इंट्रोडक्शन ओफ इलेक्ट्रिक मशीन ट्रांस्फोर्मर अने ड्राइव्ज हवे उद्योगों मा विवीद प्रकार्ना इलेक्ट्रिक मशीन व्यापक प्रमाण मा उप्योग मा लेवाई छे आमा स्टेटिक मशीन जैमके ट्रांस्फोर्मर ओटो ट्रांस्फोर्मर अने ड्रोट्रेटिंग प्रकार्ना मशीन जैमके DC, AC जनरेटर, DC मोटर, थ्री फेस, सिंगल फेस प्रकार्नी मोटर, सर्व मोटर, स्टेपर मोटर वगेरे विवीद जग्याई विवीद रिते उप्यो रोटेटिंग मशीन जेमके AC, DC जनरेटर, AC, DC मोटर, थ्री फेस, सिंगल फेस प्रकार्णी मोटर, सर्वो मोटर, स्टेपर मोटर वगेरे भदी रोटेटिंग मशीन ना प्रकार छे हवे आ बद्दाना आपने कारिय उप्योगों इबद्धाज वीशे डीप मा आपने चर्चिया करीशूं हवे फर्स्ट आपणे जोई शू, डीसी जनरेटर, तो डीसी जनरेटर नूँ कारिय शूँचे, तो डीसी जनरेटर नूँ कारिय शूँचे, डीसी जनरेटर, मिकेनिकल एनर्जी नू, डाइरेक्ट करंट मा, रुपांतर मा, इलेक्ट्रिक एनर्जी मा, रुपांतर करे शे एहां आपने जोई ए तो जनरेटर नूँ कारिया सुच्छे तो जनरेटर नूँ कारिया एज चे के मिकेनिकल एनरजीनू इलेक्टरिकल एनरजी मा फेरवा माटे आपने DC जनरेटर नूँ प्योग करिया चे बराबर इलेके अपने अना माटे अपने DC मोर्टर नो उप्योग करवा माँ आवेल छे अवे नेक्स्ट हतु DC जनरेटर नो उप्योग मिकेनिकल एनर्जी नू इलेक्ट्रिकल एनर्जी माँ फेरवा माटे DC जनरेटर नो उप्योग थाए छे मॐे DC जनरेटरनो सिध्धांत सुच है एलेके प्रींसीपल सुच चेd DC जनरेटरमाँ चुमबक क्षेत्रमाँ कोईल हेड इलेके क्लोग वाइस दीशामाँ फेरवा माँ छे एले के जे चुम्बक N औने S जे बे चुम्बक छे एने आपने क्लोक N औने S आ बननेव पोल छे एले के चुम्बक क्या पदार छे चुम्बक क्यों ख्षेत्रों एले के जे ए पदार थोई छे चुम्बक क्यों ख्षेत्रों एने कापे छे त्यारे बनने वाहक मां EMF इंड्यूजड थाई छे एने आपने कहिश्यू इंड्रक्षन मोटर नो मढल्लकमाँ जनरेटरणो प्रेजघ्वल एले के ज Tradर कोईं ुम्बक क्यों ख्षेत्रों ख्षेत्रों ज्यारे एने आपने clockwise फेरवामा आवे छे ज्यारे एने आपने clockwise एडले के एक दीशामा फेरवामा आवे छे त्यारे A, B, C, D भच्चे जे चुम्बक के अक्षेत्र कापया छे त्यारे बन्ने वाहक मां सु थाई छे बन्ने जे वाहक होई छे एमा induced EMF उत्पन थाई छे हवे आ वीज़ आ एटले के आने आपने सु कहिशू जे EMF induced थाई छे एने आपने वीज़ चालक बढ़ कहिशू हवे E is equal to आपने मलशे B एटले के फ्लोक्स आई V वोल्ट जेटलों मलसे B एटले के फ्लोक्स देंसिटी एने टेसला मापवा मावचे L is equal to लंबाई J में मीटर मापवा मावचे हवे वीज़ जालक बढ़नी दिशा Flaming ना जम्णा हाथ नब नियम परथी जानी शकाएछे, यहले बीज़ जालक बढ़नी दिशा शाना परथी जानी शकाएछे Flaming ना जम्णा हाथ परती जानी शकाएछे, तो हवे Flaming नो जम्णा हाथ न drastic by आउने હવે ફ્લેમીંગ્ણો જમણા હાતનો નીયા તો અહ્યા આપણે જોઈએ કે જમણા હાતની પહલી આંગ્ળી वचली आंगली औने अंगूठाने एक बिजाने लंब रहे तेय हो जी आपनों जमणों हाद होई छे एने आपने पहली आंगली वचली आंगली पेल्ली आंगडी वचली आंगडी पेल्ली आंगडी अने वचली आंगडी तेने आपने केवी रीते राखवानुछे एक बीजाने लंब होई तेम राखो अंगुठाने एक बीजानी लंब होई तेम आपने राखवाना छे हवे एज रीते आपने जोएशू तो जम्णा हातनी पेली आंगडी चुम्बक्यक्षेत्रनी दिशामा अने अंगुठो वाहक नी फरवानी दिशामा राखवामा आवचे टेक जे पेली आंगडी होई छे एसे माराखवामा आवचे चुम्बक्यक्षेत्रनी दिशामा अने अंगुठो जे थे वाहक नी दिशा फर्वामा राखवामा आवचे फचली आंग्डी छे ऊचे यह वी जंचालक बडवनी दिशा बतावे कोई कोईल जेपन कोईल होई छे एने आपने क्लोक वाईस दिशामा फर छे यह लगे क्लोक वाईस दिशामा आपने फेर भी है तो वाहक A B नीचे थी उपर नी तरफ जाए छे अने जो विजचालक बढ़नी दिशा A थी B तरफ छे ज्यारे वाहक C D नीचे नी तरफ जाए छे माटे तेमा विजचालक बढ़नी दिशा C थी D तरफ थशे हवे वाहक B ने C वच्चे नू जे चुमबक की अक्षेत्र छे A समान्तर गती करे छे एलेके 1 बीजाती सर्खू गती करे छे अने एक बीजाथी सर्खू गती करेजे ते थी तेना धरा चुम्बक्यक छेत्र कपातू नथी एटले के जे सर्खी गती करतू होय तो एना द्वारा चुम्बक्यक छेत्र जे होय एक कपासे नहीं माटे तेमा कोई वीज चालक बढ़ पैदा थातू नथी एड़ले केमा ती जो वीज चालक मरलमा चुम्बके शित्रक कपासे नहीं तो कोई पन प्रकार नी वीज चालक बढ़ पैदा थाशे नहीं तो आ थाई गयू आपनू DC जनरेटर नो प्रिंसीपल आने तेनो जम्नाहतनो नियम आने DC जनरेटर नो कारिय सुच चे तो DC जनरेटर ए मिकेनिकल एनरजीनू इलेक्ट्रिकल एनरजी मा रुपा अन्तर कर छे अने त्रायणो प्रिंसीपल जे छे तेम चुम्बक्य क्षेत्र इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडक्षन छे जेने आपने चुम्बक्य क्षेत्र कही शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ बनने वाहक बे वाहक होए एमाथी EMF induced ठाई छे तेने आपने कहीशू तेनो प्रिंसीपल अने जमडा हातनो निय थेंक यू